अस्सलाम वालेकुम डियर पेरेंट्स, उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अब इंग्लिश की बुक्स ओपन करवानी है हमने, पेज नंबर थर्टी सिक्स। इंग्लिश की book page number thirty six, Sara's family. हमने बच्चों को इसकी रीडिंग करवानी है। बच्चों को हम स्पेलिंग के साथ भी रीडिंग करवा सकते हैं और वैसे भी करवा सकते हैं। तो स्पेलिंग के साथ भी बता देती हूँ मैं आपको और वैसे भी बता देती हूँ। T H I S this, T H I S this, I S is, S A R A Sara. This is Sara, this is Sara. T H I S this, I S is, S A R A S Sara's, F A T H E R father. This is Sara's father. H I S his, N A M E name, I S is, M O H S I N Mohsin. His name is Mohsin. This is Sara, this is Sara's father, his name is Mohsin. इस तरह से हमने बच्चों को ये रीड करवाना है। This is Sara, this is Sara's father, his name is Mohsin. This is Sara's mother, her name is Faiza. This is Sara's brother, his name is Salman. This is Sara's sister, her name is Amna. इस तरह से हम बच्चों को रीड करवाएंगे। उसके बाद उन्होंने ये कुछ क्वेश्चंस राइट दिए हुए हैं यहाँ पे, ये भी हमने बच्चों से सुनने हैं। Who is Sara's sister? Sara's sister is Amna. Who is Sara's father? Sara's father is Mohsin. Who is Amna's mother? Amna's mother is Ayesha. इस तरह से हम कोई भी नेम रख लेंगे। Amna's mother is Ayesha. Sara के सिस्टर और फादर का नेम तो उन्होंने ऊपर दिया हुआ है, लेकिन आमना के मदर और ब्रदर का नेम हम खुद से रखेंगे। Amna's mother is Ayesha. Who is Amna's brother? Amna's brother is Ali. Amna's brother is Ali. इस तरह से हम बच्चों को रीडिंग करवाएंगे और इनसे क्वेश्चंस भी सुन लेंगे। Thank you. अब हम बच्चों को नोटबुक का काम करवाएंगे। इस तरह से आप लोगों ने नोटबुक रेडी कर लेनी है। सिंगुलर प्लूरल आज हमने बच्चों को राइट करवाने हैं। तो पहले आप बच्चों को थोड़ा सा बता दें कि सिंगुलर और प्लूरल होते क्या हैं। अगर कोई एक चीज़ है तो वो सिंगुलर होती है और अगर ज़्यादा चीज़ें हैं तो वो प्लूरल होती हैं। जैसे हम पेंसिल की एग्जांपल ले लेते हैं। हम बच्चों को बताएंगे कि अगर एक पेंसिल है तो वो सिंगुलर है, अगर हम दो या तीन पेंसिल्स ले लें तो वो प्लूरल हो जाएंगी। इस तरह से आप बच्चों को थोड़ा सा गाइड कर दें सिंगुलर प्लूरल होते क्या हैं। उसके बाद हमने राइट करना है लैम्प। लैम्प का प्लूरल बनाना है लैम्प्स।
Tree, trees, sweet, sweets, hut, huts, plate, plates. इस तरह से बच्चों को राइट करवाएंगे और बच्चों को साथ बता देंगे कि सिंगुलर एक चीज़ होती है, प्लूरल ज़्यादा चीज़ें होती हैं। थोड़ा सा बच्चों को गाइड करेंगे कि सिंगल लिखेंगे तो हम एस नहीं लगाएंगे और अगर प्लूरल बनाएंगे तो उसके साथ एस लगाएंगे। Thank you.